इससे पहले Akhilesh Yadav भी यही बोल रहे हैं कि मुद्दा नहीं बचा है बीजेपी के पास, इसीलिए हर मुद्दे को समाजवादी पार्टी से जोड़ देते हैं आप लोग।
मेरी सबको राम राम। और ऐसा है कि सच को आईना दिखाने में कोई कष्ट नहीं होना चाहिए। अब मैं कहूँगी कि सच बोलने के लिए किसी कला की आवश्यकता नहीं होती है। सत्य जो होता है वो साक्षात होता है। जिस प्रकार से Mulayam Singh Yadav जी की पार्टी यानी कि समाजवादी पार्टी यानी कि नमाजवादी पार्टी ने आतंकवादियों को संरक्षण देकर रखा हुआ था, ये पूरा प्रदेश जानता है और पूरा देश भी जानता है। क्या यहाँ पर बैठे हुए संगीत सोम जी जो प्रवक्ता हैं भारतीय समाजवादी पार्टी के, ये इस चीज़ को नकार सकते हैं कि चाहे वो Mulayam Singh Yadav जी रहे हों, चाहे वो Akhilesh Yadav जी रहे हों, इन लोगों ने इस चीज़ की वकालत नहीं करी थी कि आतंकवादियों को छोड़ दिया जाए? कोर्ट में क्या गुहार नहीं लगाई थी? कोर्ट से क्या फटकार नहीं पड़ी थी? क्या वाराणसी ब्लास्ट एक्यूज जो था वलीउल्लाह, उसके लिए Mulayam Singh Yadav जी ने पहल नहीं करी थी? गोरखपुर ब्लास्ट का जो अक्यूज था मोहम्मद तारिक, उसको बेल आउट कराने के लिए क्या Akhilesh Yadav जी ने पहल नहीं करी थी? क्या उनको फटकार नहीं पड़ी थी? सीआरपीएफ सीआरपीएफ कैंपस में जो ब्लास्ट हुआ था, जिसमें कि चार, जिसमें सात जवान जो शहीद हुए थे 31 दिसंबर 2007 में, वो उसका, उसके लिए ये लोग क्या कहेंगे? क्या इसको नकार जाएँगे कि 2012 के मैनिफेस्टो में इन्होंने वायदा किया था कि अगर हम सत्ता में आएँगे तो हम आतंकवादियों के ऊपर जो मुकदमे लगे हुए हैं उसको हम वापस लेंगे, और इन्होंने किया भी। ये तो कोर्ट की पहल हुई, इनको फटकार लगी। तो चाहे वो वाराणसी ब्लास्ट हो, गोरखपुर ब्लास्ट हो, फैजाबाद ब्लास्ट हो, रामपुर ब्लास्ट हो, जब जब आतंकवादी इन्वॉल्वमेंट मिला है, इन लोगों ने उनको संरक्षण देने का प्रयास किया है। आजमगढ़ ऐसी आतंकवाद आतंकगढ़ कहलाने लग गया क्या? आजमगढ़ की पहचान जो अबू सलेम और दाऊद इब्राहिम जैसे लोगों से है, और वहीं पे जा जाकर ये अपनी पनाह ढूंढते हैं, चाहे वो Akhilesh Yadav जी हो, चाहे Mulayam Singh Yadav जी हो। तो सीधी सी बात है कि जो आपने किया है तो वही आपको भोगना पड़ेगा। और ये नकार नहीं सकते हैं कि जो ये लड़का है सैफ मोहम्मद, इसके पिताजी जो हैं शदाब अहमद, ये अखिलेश अखिलेश जी के साथ उनकी पिक्चर्स भी खूब वायरल हो रही हैं, समाजवादी पार्टी के नेता भी हैं।
ABP news आपको रखे आगे।